नमस्कार दर्शकों दूर्दर्शन हिमाचल के कारेकरम खेल जगत में आप सब का स्वागत वे अभिनंदन दर्शकों खेल जगत एक ऐसा कारेकरम है जिसमें हम आपको खेल से जुड़े तमाम ऐसे हस्तियों से मिलवाते हैं जीनों ने खेल जगत में एक नया मुकाम हासिल किया है और इसी कड़ी में आज हम आपको एक ऐसे ही खास सक्षिय से मिलवाएंगे तो दर्शकों आज का हमारा विशे है हिमर्चली खिलाडियों का खेलों में रास्ट्रिय वे अंतरास्ट्रियस तरपर प्रदर्शन और इसी विशे पर विस्तुरी जानकारी देने के लिए आज हमारे साथ स्टुडियो में मौझूद है हमारे खास महमाच इनका नाम है शीरी डाजेश भंडारी जी तर आपका हमारे स्टुडियो में लिए बहुत-बहुत स्वागत है दर्शकों जितने इनकी तारिफ की जाए उतना ही कम है यह एक ग्रास्रूट लेवल से लेकर आतर अस्ट्रियस तरक cowboy काम करते हैं यह पंचायत के परधान भी हहें और साथ ही साथ में यह वास्टेव यह अन्तरास्रियस तरपर युवाओं का खेल स्टिश मेंजपर्श प्रती जागरुग भी करते हैं और इसी के साथ ही यह H машal Pradesh Boxing जो Association है उसके यह प्रेजिज़े हैं और इसी के साथ इतना ही नहीं इनों ने अलोंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट किया है सर आज मुक्य वाजी जो है वो ना कि हिमाचल परदेश बलके पूरे भारत में एक popular game बन चुकी है तो आपने जो मुक्य बाजी है उसको एक game जो है इस्टाब्लिश होई हिमाचल कि हिमाचल परदेश में और भारत में जब मैं स्कूल में पढ़ता था तो मैंने देखा जहां मैं रहता था शिमला में कुसुम्ती में तो वहां एक boxing के खिलाडी थी जो स्वेरे उठके रोज दौरते थे और स्वेरे आके एक बोरी सी रटकाई होती थी और उसमें boxing करते थे तो मैंने एक दिन उनसे पूछा कि यह क्या है इसमें भरा बुरी में कि यह boxing कि इसमें रेत और बुरा भरा होता है और हम उसके practice करते हैं और अपने muscle बनाते हैं और खेल करते हैं यह एक खेल है boxing मैंने भी खेलना है मुझे भी shock आया कि मैं भी खेलू मैं भी खेलना चाहता ह कि आजो उनका नाब श्री विनोद करनाल जी थे हमारे परूसी होते थे वहां से मिर को shock आया boxing खेलना का और school में मैं बॉक्सिंग शुरू कर दी 71 में 70 से 71 में और 71 में पहली बारी state championship में मैं participate किया है तो वहां से मेरा सफर शुरू हुआ है boxing का और उसके बाद school college और state level और अ बहुत कुछ तो सर जैसे आपने बताया कि आपको यह लगाव जो है वह बच्छपन से ही था school level से ही था तो क्या इस पे आपके teachers का भी योगदान है कि उन्होंने भी आपको प्रोसाहित किया कि आप इस boxing game को जो है वह अपना एक passion बनाये boxing उन्दे में एक नया खेल था ही मा boxing खेलते थे और उस वक्त हिमाचल में कोई boxing association भी नहीं हुआ करते थी वो एक राष्टिस तरके खिला रही थे और हिमाचल की टीम जाती नहीं थी राष्टिस तरके लिए तो हर्याना को रिपरजेंट करते थे हर्याना की और से और national में खेला करते थे उन्हीं नहीं नहीं boxing association का गठन किया 71 में जो 71 में पहली वारी boxing association बनी पहली championship जो अनडेल में हुई तो मैंने भी उसमें भाग लिया तो तब से इस सफर शुरू हुआ फिर यहां पर हिमाचल open boxing championship होती थी और रिच पर एक रवाई जाती थी उस वक्त के जो थे यहां पर doctor wise प्रमार chief minister हुआ करते थे 71 में तो पूरा राज्यत सो अमने फिर्स चीफ मिला था तो 72,3,4 state championship होती रही तो परमार साब का बड़ा प्रोसान था इस championship के लिए HP open championship पहले अनडेल में हुई फिर रिगल cinema यहां पर उसमें होती रही फिर इच पे हुई इसमें यह नॉस जोन का एक ऐसा competition बन गया था कि पंजाब, हर्याना, चंडीगर्ड डिली के बॉक्सर आते थे अच्छे जाने माने बॉक्सर जी उसमें मैं कुछ के नाम लेना चाहूंगा शायद कोई दर्शक हो जो उनको जानते होंगे कि पंजाब के बॉक्सर बड़े प्रसिद हुआ करते थी हैं पर खासकर सुनाम, सिंगरूट के कॉलिज चंडीगर के बॉक्सर आते थे, जलंदर के बॉक्सर एते थे, ख्यास कर चंडीगर्ड के दो बॉक्सर बड़े मुश्या करते थे, निगरूस rush, उनको कहते थे, जो हुआरे बॉक्सर थे राष्टस्तर पर इच्छा परदशनी किया उन्होंने तो एक सफर था शुरुवाती दौर का तो सार जैसे आपने बोला कि 1971 में आपने फर्स टाइम जो है वो बॉक्सिंग चंपियोंशिप में पार्डिसिपीट किया वो भी अन्नाडेल में उस टा कि दौरे उठके इतना शौक था कि सवेरे हम उठ जाते चार वजे दौरने जाना और बॉक्सिंग खेल उता था लोग दरते भी थे कि नहीं बच्चों को नहीं भीगना मुक्के बाजिया खेल मुक्का के लग जाया था लग जाएगा और हमारे घरवाले भी रोकते थे कि बॉक्सिंग खेलना कुछ और गेम खेलो लेकिन हमें शौक था सवेरे हम लोग उठते थे और दोड़ने जाना जितने में घरवालन उठना तो हमने सो जाना शुरू सुरू में तो ऐसा होता था तो काफी घर से भी उपोजिशन होती थी उन दिनों और लोगों का इंकरिज में मिली उसके बाद पंजाब खेलने के तो पंजाब में मैडल जीत के ले आए हम लोग तो काफी मुश्किल था शुरू शुरू में क्योंकि मुक्कों का खेल था लेकिन जबकि वास्तविक्ता में यह है नहीं इस तरह का इसमें कुछ नियम ऐसे होते हैं कि आपको उस नि उनके मुँपे देते हैं कभी खाई तो उनको क्या लगती नहीं है इस तरह में मैं दर्शों के जानकारी के लिए भी कहना चाहता हूं कि इसमें कुछ नियम से बंदवा खेल हर खेल नियम से बंदवा होता है और उस नियम को अनुसार एक टार्गेट एरिया होता है जो नहीं मार सकते हैं बटिंग नहीं कर सकते हैं इस तरह से नहीं मार सकते हैं आपको यहीं से नकल पोजिशन से मारना होता और वह भी टार्गेट कंदर उसी के पोइंट्स मिलते हैं आप इधर मारोगे बाजियों पर तो स्कोर नहीं मिलता है तो हम उनको इस तरह से चिखाते जी आपने टार्गेट में कैसे हिट करना है तो सच जिसे अगर फेस पे बार देता हैं अगर कोई उसके पेड़ से तिप चेल और दान भी खेल जाते हैं ऐसी अधीती जी कोई बात नहीं है आज तक तो किसी के तूठी नहीं है नहीं किसी कि इतना फेडल हुआ है वैसे तो में उतनी फेटल कभी नहीं लगी है क्योंकि जब आपने ओपनेंट को मारना है तो आपको तो लगेगी तो हम ऐसी टेकनिक कुराते हैं कि मारना है और बचना है क्योंकि यह खेल है इसमें यह आपका एम यह नहीं होता कि किसी को नुक्सवान करना है इसका खेल खर खेल का यह सिखाते हैं कि attack and defense आपने score करना है score करके बचना है तो वो टेक्निक जो है न डॉल्प करते हैं तो सर इसमें जब हम boxing खेलते हैं जैसे हमारे cricket होगे या दूसरे sports होगे उसमें different rules होते हैं तो boxing खेलने के लिए क्या-क्या rules and regulations होते हैं बॉक्सिंग में सबसे पहली बात तो यह है कि जैसे और गेमों में उसमें कोई एज का criteria नहीं है और नहीं weight and height का weight का criteria होता है boxing में weight का नूसर होता है जैसे wrestling है boxing है judo है जितने martial arts हैं इसमें weight categories होती हैं तो हर weight category को बांटा होता है जैसे boxing में 48 तक एक weight category होती है 48 से 51 तक दुसरी category है 51 से 54 तक next category होती है तो इसमें 2 या 2,5 kg का फर्ग होता है जो उसके बीच में आता है weight category में डाल जाता है जो उससे उपर होते हैं दुसरी category में जाते हैं तो इसमें यह weight का खास ध्यान रखा जाता है तो इसलिए बराबर के लोग ही खेलते हैं आपस में मतलब ऐसा नहीं हो सकता है कि जैसे 20 यह का बच्चा है और उसको 30 यह के साथ जो है वो खिलाया जाता है 20 यह का बच्चा 30 यह साथ खेल सकता है लेकिन weight का difference नहीं होना चाहिए weight का difference सिर्फ 2 या 2,5 किलो होता है weight देखा जाता है इसमे age group जो है वो 18 साल और 18 साल से उपर senior में खेलते हैं हम उसको elite class कहते हैं जो 18 साल से नीचे है उसको youth और उससे नीचे जो है 16, 15, 14 यह junior में आते हैं जो 18 साल से नीचे age देखी जाती है जो 18 साल के बाद जैसे आपको adult जैसे आप हो जाते हैं तो senior में आते हैं फिर वहां पर आप age 40 साल तक खेल सकते हैं लेकिन weight category का द्यान रखा जाता है कि weight का ज्यादा difference ना रहें जा मतलब only weight इसमें ज्यादा माइने रखता है age group इसमें ज्यादा माइने नहीं रखती है जब तक आप 18 साल के हैं जी 18 से निचे रखा जाता है age की classification भी है सर जैसे हम और आप हिमाचल से जुड़े हुए हैं और हिमाचल में अगर देखा जाए तो प्रतिवा की कोई कमी नहीं है तो इस टाइम आप जो है वो इसके president भी है boxing जो इसके president भी हैं तो आप यहां पर boxing से related आप यूद को किस तरह से promote करते हैं ताकि उनमें यह प्रतिवा और भी निखर के आए association की है हमारी एक boxing association है जिसके के unit से नीचे पंचायत लेवल तक इसके बाद हमारे state association के साथ district unit जुड़ी होती है district के साथ नीचे block level की units होती है वो block level की units बनके एक district unit बनाती है district unit नीचे अपने district में अपने clubs या छोटोटे unit बनाए होते हैं उसमें boxing के बच्चे त्यार करते हैं उसकूल जुड़े होते हैं college जुड़े होते हैं वही district वाले फिर state में आते हैं अपना boxing की गतिवी दिया हो चलाते है district level फे फिर state level पे participation होती है state level पे जैसे हमने हाली ही में हमने एक tournament कराया है jury उनको हमने select किया है उनके chain किया है आज कर यहां यहां sports complex में जो है इंद्रा गांधी sports complex शिम्ला में camp चल रहा है उनका तो उनको हम prescription दे रहे है national championship के लिए तो वह अभी हमारी बिलेरी में करनाट का वहां JSW के बहुत खुबसूरत complex है sports का मैं खासका JSW का नाम इसलिए दे रह complex है वह बहुत रहा complex है और JSW दोरा वहां पर national cry जा रही है तो हमारी टीम यहां से वहां जा रही है national खेलने के लिए elite class की है वैसे ही junior का है junior के हम अलग से championship कराते हैं उसके नीचे यूथ की है उसकी अलग championship होती है और महिला और पुरुश के लिए men women के लिए different अलग-अलग categories championship होती है जी तो सच जिसे यह जो boxing हमारे पास यह game है sport है इसको खेलने के लिए क्या कोई भी youth जो है वो किसी भी time खेल सकता है या फिर उसको कोई rules and regulations का इसमें पालन करना पड़ता है जैसे मैंने पहले आपको कहा rules and regulation तो हर game में होती है boxing में भी है age का मैंने पहले आपको कहा कि youth वो 16 साल तक खेल सकते हैं उसके बाद junior जो है youth जो है 18 साल तक खेल सकते हैं जो 18 सानीचे खेल सकते हैं उसके उपर senior category चलती है जिसको हम elite class कहते हैं वो उसमें participate करते हैं तो हम लोग हर categories में school के बच्चे youth में आ जाते हैं सब junior junior youth and elite यह चार categories है वो अलग-अलग लेकि youth वाला junior में नी खेलता और junior वाला sub junior में नी खेलता तो इसमें age classification है 18 साल तक के लिए 18 साल से उपर सारे elite class में आते हैं और उनके अलग-अलग rules है जैसे हम नीचे junior में दो mint का round देते हैं senior में तीन में का round देते हैं एक मिंट का इसमें rest होता है तो इस तरह से जो है ना इसके rules and regulation है जी सर 1996 में आप इंडिया के general secretary भी रह चुके हैं federation of boxing के तो इसमें आपने उस time जो है वो boxing को प्रमोच करने के लिए आपने क्या क्या कारे किया और आपने हीमाचल से और इंडिया से किन-किन stars को international stars को उत्पन किया 96 में मैं national secretary बना था वाक्सिंग से जुड़ा था और मुझे इस खेल के वारे में ग्यान भी था तो 96 में में जब मैंने देखा कि मैं क्या नई चीज लाग सकता हूं तो मैंने पहले वारे ये फिल किया मैंन में तो थी लेकिन वोमें में लड़कियों के लिए कोई competition नहीं था और हमारी जो state association थी वो बार बार ये कहती थी कि नहीं के वोमें के लिए भी होना चीए तो हमने वोमें कैटेगरी भी शुरू किये उस बग लेकिन विश्व में न जह रहते हैं पहले आप इंदिया में शूरू करो उसके बाद जो है इस यह में और वर्ल्ड वर्ल में शूरू करी ऑगए हैं इंडिया में शूरू की शुरू की दोहजार में यह नैशनन mentioning hier यह पर वी और उसके बाद 2006 में हमने Asianischen चंपिनिशिप भी यह यहां पर की तो एक वोमन केटेगरी का जो वर्ड में पहले वारी बॉक्सिंग शुरू हुई तो भारत का भी एक बहुत बड़ा योगदान है महिला मुक्यवाजी को शुरू करने के लिए उसके पीछ है आपका ही योगदान है जो आपने वोमन का जो बॉक्सिंग चेंपियोंशिप आपने ही मैरीकॉम जैसे स्टार्स को जो है वो आप आगे लेकर आए तो उस टाइम आपको किन-किन डिफिकल्टिस का सामना करना पता है मेरा ही नहीं मेरे साथ कुछ लोग जुड़े हैं हम सब लोगों ने इंडिया में मिस्टर अश्यो कमट्टू भी थे हम लोग सब लो कि मैं हमाचल से स्टार बॉक्स नेशनल से निकले हैं हमाचल कि अभी हमाचल के आपने देखा अवलंपिक स्ज और आज हमाचल के मुक्यवाद भारत ले हैं अशीर च Näँदर छिसका जौन ओधरन है जheen आशीर चाधरी ही में टोक्यो अलम्पिक में खेल के आ रहा है एक बहुत बड़ी उपलब्दी है जिसे मैं सोचता हूँ कि हमारी हिमा चलके और जो युवा वर्ग है खिलाडी है उनको भी प्रोसान मिलेगा एक इंकरिजमेंट मिलेगी कि हम लोग हिमा चली भी अंतराश्च चिस्तर पर अलम्पि बना दिया गया है जो पहले ऑप्षिनल सब्जेक्ट होता था आज कंपल्सरी है तो मैं यह कहना चाहूंगा कि बहुत बड़ा मौका है हमारे युवाओं को इस ओर आने का और अपना केरियर बनाने का पहले आप देखते ही होंगे कि हमारे वक्त में तो पेरेंस कहते थे प आज आपने साबित कर दी कि नहीं हमने हमारा जो यूथ है बोलते हैं कि खाली दीमाग शेतान का घर तो आजकल हमने अपने यूथ को अगर डाइवर्ट करना है तो I think sports जो है वो बहुत अच्छी जो है वो उनके एक माध्यम बन सकता है युवाओं को डाइवर्ट करने का सनहा लड़की जीत के आई है एशिया में जिसने मुझे कहते हैं खुशी हो रही है और मैं मुबार्ग बाद भी देना चाहूँगा अपने सारे साथियों को भी आपके इस मंच से कि आज हमारी बच्ची हिमाचिल की बॉकसर एशिया में गोल्ड मेडल जीत के आई है सनहा जी और प्रोसान इतना है कि एशिया में जितने के लिए उसको छे हजार डॉलर साथ में इनाम राशी भी मिली है जी और जिस तरह से गौवर्मेट प्रोसान दे रही है आपके नोक्रियों में रिजर्वेशन है पढ़ाई में आपको अड्मिशन के लिए रिजर्वेशन है चात्रितिया अलग से मिलती है बहुत अच्छे प्रोसान मिल रहे हैं मैं तो यह अवान करना चाहूँगा अपने युवाओं को कि आप पढ़ाई जरूर करें पढ़ाई के साथ खेल कूद भी बहुत जरूरी है खेल कूद से जहां आप अपने स्वास्त रहते हैं आपका आपने अभी कोविट के काल में आपने देखा होगा कि अम्यून सिस्टम आपका बहुत स्टॉंग होना चाहिए अम्यून सिस्टम कहां से ठीक होगा जब तक आप जब आपने बॉड़ी को फिट रखोगे फिट रखने के लिए आपको खेल कूद एक्सरसाइज करना जो ब बन चुका है था तो पहले से हमारे रिशी मुनी भी करते थे योगा क्या एक खेल ही था योगा के द्वारा जो है ना खेल को मुष्टियोद हुआ करते थे लेकिन आज एक सेंटिफिक तरीके से खेल को शूर किया गया है सर आपने ऑलंपिक गेम्स में पार्टिसिपेट किया है एशिन गेम्स में भी पार्टिसिपेट किया है और कॉमन वेल्थ गेम्स में भी तो जब आपने इन गेम्स में पार्टिसिपेट किया है तो आपके अनुभव कैसे रहे उन अनुभव को हमारे दर्शकों के साथ और मैं एज ए प्लेयर तो नहीं खिल सका लेकिन खिलाए मैंने जुरूर है अंतराश्च स्तर पे खिलाडी और मुझे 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 मुखा मिला है इवन जो बॉक्सिंग के और स्पोर्स जगत के आईकॉन रहे है मौमाद अली जब मैं सिद्नी अलमपीस किया तो मुझे उन स्पोर्स में स्पिर्ट पेलिकल मैं यहाए मोट कमान जोहती है लाइफ में भी इस पोर्संप्रे होऌनी चाहिए अगर मोट को दर लगता था कि कहीं कि चोट ना लग जाए मैं उनलमप लेकिन हमने कि लिए तती नोग है निकिन हमने करें कि थोड़ी भले हीं कि चोट लगती है किसी और मार रहें तो ल quién शोट लगेगी लेकिन इसमाय ऐसे हैं नहीं है तो हम लोगों को कि आ रहे जोट लगने वाला खेल नहीं है यह सिर्फ एक गेम है इंटरेंग करने के लिए, एक खेल यह भी तो उसमें हम काफी हट तक सफल भी रहें आज अगर आप देखो तो इंडिया ही नहीं विश्यों में बॉक्सिंग पॉपलर खेलों में से एक खेल है दोसो चार कंट्री बॉक्सिंग खेलती है अगर फुटबॉल के बाद आप देखोगे बॉक्सिंग नमबर टू पे आता है अभी हमने बॉक्सिंग लीक करवाई वीवर्शिप क्रिकेट के बाद नमबर टू बॉक्सिंग की थी स्टार टीवी ने इसको कास्ट किया तो सबसे ज़्यादा वीवर्शिप बॉक्सिंग की थी आफ्टर क्रिकेट क्यों कि इंडिया में क्रिकेट तो एक धरम है धरम बन क्रिक्ट को खेलने वाले दस बारा कंट्रीज है बॉक्सिंग को दो सचार कंट्री खेलती है मैरी कॉम एक आइकॉन है मैरी कॉम को सबसे पहले लाने वाला मैं भी था मनीपूर से है तो मरी कुम जब खेली दोहजार में पहली वारी वो चेंपियन बनी दोहजार से लेकर आज तक उसके उमर एठती साल है अभी भी खेल रही है और चीन बच्चों की माँ है तो आप समझ सकते हैं कि आप इससे आडिया रहे कि बॉक्सिंग कितना खत्रना खेले अगर एठती साल की मैरी कॉम बॉक्सि मिलता है और वो आज MP है मेंबर पार्लियमेंट इस बॉक्सिंग की वज़र से तो खेलों को इंडिया बहुत बढ़ावा दे रही है भारत सरकार बहुत बढ़ावा दे रही है गोर्मन जो है जो इंफ्रस्ट्रक्चर देती है आज बहुत बड़े-बड़े स्टेडियम बन आज़ल की कि जो स्पोर्ट्स मिस्टर है हमारी हुमाचल के हैं खोद बड़े खिलाडी है और स्पोर्स की बहुत समझ रखते हैं कि हिमाचल में जो है एक हाई-इल्टिचूट ट्रेनिंग सेंटर होना बहुत जूड़ी है हमें जब हम अंतराष्टिस तर्किली जाते हैं तो ट्रेनिंग के लिए विदेश जाना पड़ता है, जिसमें भारत सरकार के क्रोणों पर खर्च होते हैं, लेकिन ऐसा वातवरन हमारे हिमाचन में है, हाई अल्टिटूट ट्रेनिंग सेंटर का, जो हम रोप जाते हैं, तो वही टीमे हम हिमाचन ला सकते हैं, और उनके कमी है, स्टेडियम की कमी है, तो वो कमियां तो है, लेकिन फिर भी हमारे हिमाचन से जो है, वो स्पोर्ट्स परसन जो है, वो निकर के आ रहे हैं, वो सब आपकी ही बदालत है, सर हाल ही में आप जो हमारी बॉक्सिंग टीम है, वो दुबई में गई और उसका नेतरित्व आप ने किया, तो जब आप उस टीम को दुबई लेकर गए, तो आपके कैसे अनुभव रहे वहाँ पर? दुबई हम लोग जब यहां से गए, हमारे एक बहुत बड़ा दल था, वहाँ चार केटेगरी के लिए एक अठी चैंपिनिशिप थी, यूथ मैं और जूनियर मैं और वोमन, यह चार टीमें बनती थी, और चार टीमों के तकरीबन पजास खिलाडी उसमें थे, उनको लेक बहुत मुश्किल हैं कॉम्पिटिशन करना, लेकिन दुबई वालों ने बहुत खुब सूर्टी से बहुत चीतली के से उसको उकुराया, वहां पर, और मुझे यह बताती है, बहुत खुशी हो रही है कि हमारे बच्चों ने थर्टी नाइन मैडल जीते हैं, जिसमें चौ के लिए तो यह गर्व की बात है, और बच्चों के लिए जैसे मैंने पहले का एक बहुत बड़ा उधारन है, जब सिनेहा गोर्ड मैडलिस्ट हो सकती है, दूसरे क्यों नहीं हो सकते, उनके साथ जो बच्चे खेलते हैं यहां पर, वो भी मैडलिस्ट हो सकते हैं, और मैं हिमाचल में बहुत पोटेंचल है, और आने वाले समय में आप एक नहीं कई चेंपियन देखोगे यहां से, उसके लिए जरूत है, इंफरस्ट्रक्चर की, ग्रौंड की जरूत है, छोटे छोटे ग्रौंड की जरूत है, इंडूर हॉल्स की जरूत है, और की ही, लेकिन वो साथ समय के साथ साथ में भी इसमें कोई परिवर्तन आए, हमें अच्छा स्टेडियम मिल जाए, तो हमारे खिलाडी जो हो निखर के आएंगे, तो दर्शिकों, आज का जो हमारा कारेक्रम था, वो हमारे युवाओं के उपर था, कि युवाओं को अपना जो एनरजी है, वो पॉजिटिव वे में यूज करना चाहिए, नेगेटिव वे में नहीं यूज करना चाहिए, तो राजिश पंडारी जी, आप हमारे स्टुडियो में अपना बहु मुल्य समय निकाल कर आपका बहुत-बहुत धन्यवाद, मैं आपका भी धन्यवाद करत करता हूं कि दूर्दर्शन ने मुझे यहां बलाया और दूर्दर्शन का बहुत contribution रहता है, जब भी हमारी टीमें बाहर जाती है, मैं कई वारी मेरे साथ आपके दूर्दर्शन के जो डिली के लोग हैं मेरे साथ गें और इतनी coverage होती है कि हमारी खिराड़ी को बहुत प्र करता है